और नेक को पर तो आप लोगों को रज़र नदर आ रहा है सिर्फ इतली से पीड के साथ स्किन वाइटिंग हुई है एक चीज जिपान और इंडिया में बहुत आजकाल फिरमस हो रही है वो कौन सी चीज है भई वो है कोफी सक्रब और कोफी स्किन वाइटिंग कोफी को इस्तेमाल करके हम अपनी फुल बोडि को वाइट कर सकते हैं तो कौन सी चीज है किस तरीके से वह लोग यूज कर रहे हैं सेम उस तरीके से मैं यूज करके दिखाऊंगा और आपको उसका प्रूफ दिखाऊंगा वहां ऐसा होता भी है कि नहीं भी होता जितना भी होता है वह हर चीजा आप लोगों के साथ शेयर करूंगा मीद करूंगा कि आपके वीडियो बहुत पसंद देने वाली है अगर आप लोग चाहते हैं कि इस तरह की वीडियो आपको हमार चांस ही मिलती रहें तो प्लीज हम मैरे बई बास सुनों यह देखो यार पसीने से मेरा मुह बर गया इसरफ कितना सा बॉलाओं से इतना सा अभी मरी मेरी पीछे बढ़ी हुई है तो यह देखो तदि गरमी वीडियो आपके बना रहा है तो यह वीडियो नहीं हो सकती दूसरे चीज़् कि मेरे वीडियो को ल लोगा अवास से लग रहा होगा तो प्लीज या कुछ तो सोचो लाइक कर लो हां तो चलिए गाइस में अभी आपको वह सक्रब बनाना सिखाता हूं किस तरीके से बनाना है सिंपला 50-60 रुपे में आपकी बन जाएगी और हम अपनी फुल बोडी को पर अप्लाय भी करेंगे और आप इसका लाइफ द्रक दिखाएंगे और दूद का दूद और पानी का पानी कर देंगे तो चलिए गाइस फिर हम शुरू करते हैं सबसे पहले आप लोगों को चाहिए एक बाउल उसके अंदर मेरे भई आपको चाहिए नैसले की काफ़ी कोफी तो तक्रीबर आपको अफ़ाइगे अलवरा जल आप लोगों को अफ़ाल मार्किट वाली चल जाएगी गरवाली फो फो भी चल जाएगी तो यहां पर तक्रीबर आपको दो चमच आपको यहां से निकल ने लीता है तो मैं अच्छे तरीक से को निकालता हूं यार स्दिक होगया तो यह लेमन है वो इसके अंदर आपको पिंच करते हैं देखें जैसे रेमडी बताई जाती है से उस तरीके से बना रहा हूं कोई अपने से मैंने फर्दर चीज़ नहीं आड़ किया तो जिस तरीके से बनाई गई थी उसी तरीके से बनाकर इसको हम यूज़ करेंगे तो यह उसी शकल में आपकी जो रेमडी है आपकी जो कोफी है वो आ चुकी है इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे सब्सक्राइब करने के बाद आप लोगों यांकों सामने कुछ इस तरीके से बन जाती है कोफी तो चलिए अब हम इसको यूज़ करते हैं बहुत आउट क्ल यह देखो नेक पर लगानी है पूरे नेक पर लोगों ने लगानी है फिर उसके बाद आपने अपने बाजों के उपर इसको प्लाय करना है यह देखें बाजों के उपर पूरा लगाना है पूरे बाजों के लगा रहा हूं नेक पर लगा रहा हूं नेक पर लगा रहा हूं आपको क्या करना है आपको इसको छोड़ते हैं दस से पंदरा मिनिट के लिए तो मैं दस से पंदरा मिनिट ने छोड़ता हूं ताकर यह बिल्कुल ड्राइ हो जाए दन मैं आपके पास वापीस आता हूं तो गाइज 10 से परदा मीट हो चुके हैं बिल्कु ये ड्राय हो चुकी है अब आपको क्या करना है नेक्स आप ये नोट करने वाला है बाद लोग होते हैं वो लैमन के साथ इसको सक्रब करके उतारते हैं मुझे लैमन इतना सूट नहीं करता इसलिए मैं लैमन यूज नहीं क पानी के साथ इसको उतारूगा लें किस तरीके से उताना ये दिरा नोट कर लीजेगा तो फश्व आफ आम पानी लेंगे थोड़ा सा पानी पानी लिया और इसकी मैं इस तरीके से मसाज करवाऊंगा ये दखें बिल्कु उतर रही है सारी ठीक है इसके आपने अच्छे से मसाज करवाने दखें पूरे अपने बाजू के जहां जहां पे आपने अप्लाई की है वहां पहां पे आपने लगाना है अच्छी खासी जो मैल कुछ है लाव यहां से उतर चुकी है और मजीद भी उतर रही है मैं अपनी नेक को भी अपने हैंड पूरे बाजू की इसी त उतार कर आपके पास दूबारा से हाजर उता हूं और आपको दोने के बाद इसका रिजल्ट दिखाता हूं सुकाइस मैं देखें अपने बाजों को भी दो लिया है अब यकीन माने रिजल्ट शेट हो आप लोगों के साथ सिर्फ सिर्फ देखें थोड़ी देर में मुझे यहां से इतनी लाइटन हुए है क्योंकि टैंडिंग है बहुत ही ज्यादा काफी लाइटनिंग हुए है इतनी बार अप्लाए करने से मुझे बहुत अच्छा इसे रिजल्ट मिड़ा है और नेको पर आप लोगों को जर्द नदर आ रहा है सिर्फ इतनी से पीड़ के साथ स्कीन बाइटिंग हुई है आप लोग भी सिर्फ एक बार से ट्राय करिए मेरे कहने पर दिल आपका फिर अब छमें चरव जो भी हाँ आप लोगों के सामने शेयर कर दी है एक छीज है कि जब आप लांन को यूज करते हैं अगर आप लोगों कि पर निकलते हैं और उसके लभा लोगों आप लोगों के skin reds हो जाती है कोई भी चील लगाने से तो आप लोग इस remedy को अपने face को पर ना लगाएगा क्योंकि इससे ही हो सकता है आपके skin ज्यादा लाल हो सकती है और pimple भी ज्यादा निकल सकते हैं क्योंकि इसमें lemon है तो वह आपके जब आप लगाओगे काफी ज्याद मिल जाएगा तो आपके से मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक लिए इजादत दीजिए अलाल हो